वीडियो वायरल करने के पीछे किसकी साजिश? नमस्कार, मैं हूं आपके साथ दीपिका नरुका और आप देख रहे हैं news इक्कीस। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का वायरल वीडियो का क्या है मामला, दिखाएंगे स्पेशल रिपोर्ट में।
सोशल मीडिया पर अमित शाह का भाषण देने वाला एक वीडियो काफी तेज से वायरल हुआ, जो फर्जी था। इस वीडियो में अमित शाह को ये कहते हुए सुना गया है कि केंद्र में अगली सरकार बनते ही एस सी, एस टी या ओ बी सी आरक्षण खत्म कर दिया जाएगा, जबकि अमित शाह ने अपने भाषण में ऐसा कुछ नहीं कहा था।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो एक गैर संवैधानिक एस सी, एस टी और ओ बी सी का है वो रिजर्वेशन को हम समाप्त कर देंगे। मैं यहां कहकर जाता हूं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो एक गैर संवैधानिक मुस्लिम रिजर्वेशन को हम समाप्त कर देंगे।
अमित शाह का डीप फेक वीडियो साझा करने के आरोप में महाराष्ट्र कांग्रेस के सोशल मीडिया हैंडल के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। इस मामले में मुंबई भाजपा नेता प्रतीक करपे ने मुंबई पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। बता दें कि मुंबई पुलिस की टीम इस मामले की गहनता से जांच में जुटी है।
अमित शाह का वीडियो किस हैंडल पर डाला गया था?
बता दें कि इस मामले में Intelligence Fusion and Strategy Operations Unit ने तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी को पूछताछ के लिए एक मई को दिल्ली बुलाया। पुलिस ने उन्हें स्वयं द्वारा प्रयोग किए जाने वाले सभी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट भी साथ लेकर आने को कहा है। क्यों रेड्डी ने भी एक एडिटेड वीडियो एक्स पर पोस्ट किया था।
वीडियो वायरल मामले में कौन कौन है रडार पर?
दिल्ली पुलिस ने रेवंत रेड्डी समेत तेलंगाना कांग्रेस के छह लोगों को नोटिस भेजा है। जांच के लिए दिल्ली पुलिस की एक टीम हैदराबाद पहुंच चुकी है। वहां पुलिस ने एक व्यक्ति को हिरासत में भी लिया है। बताया जा रहा है कि इस मामले में असम पुलिस ने रितम सिंह नामक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। उसकी एक्स की प्रोफाइल के अनुसार वह कांग्रेस से जुड़ा है और पार्टी के वार रूम में ऑर्डिनेटर के रूप में काम करता है।
अमित शाह का वीडियो वायरल करने को लेकर विपक्ष पर आरोप लगाए जा रहे हैं। ऐसे में आरोप प्रत्यारोप के दौर में दोषी कौन है, ये जांच के बाद सामने आएगा। लेकिन इतना तो साफ है कि चुनावी माहौल में मुद्दा कुछ भी हो, पॉलिटिकल पार्टियां एक दूसरे पर हमले करने का मौका बिल्कुल नहीं छोड़ती। news इक्कीस डेस्क, नमस्कार।